दोस्तों अगर आप Google Drive यूज करते हैं तो यह अच्छी तरह से जानते होंगे कि Google Drive हमारे लिए कितना important है. Google Drive में हम बहुती important files को save करके रखते हैं यहां तक कि हम अपने WhatsApp की चेट history, WhatsApp का पूरा backup जो है Google Drive में save करके रखते हैं, बहुत सारी files होती है जो Google ड्राइब हम Investment करके रखते हैं. और ऐसे में अगर आपके मन में confirmation हे कि रायर रायर कितना स़र्व कितना नहीं कि और फिर गुल ड्राइब ने जो भी डेटा सेट पर रेक्ते है और पिर गुल ड्राइब से कितना सinhas देखते है는 और फिर आपकी इमरान और आप देख रहे हमारा यूटूब चैनल EFA दोस्तो इस पैसली ये वीडियो उन लोगों के लिए है जिन लोगों ने मुझे से कमेंट्स में कहा था कि भाई इस टॉपिक पर वीडियो बनाई है अगर आपको वीडियो अच्छी लगती तो वीडियो को जादा से जादा शेयर करीए तागी और लोग भी समझ सके और अगर आप हमारे चैनल को पहली बार देख रहे तो लाल बटन को दबागर चैनल को सब्सक्राइब करना बिलकुल ना बोले और उसके बाद बैल आइकन ज को प्रके जैसे कि हमारे पास को हम इसका फॉट कीलिक करा के भी भी बाहत सारी हम जो जतनी बी इंपोर्टेंट फाईल होती सारी सारी गूगल डॉट sorry this करते यह जा तो सब்क्र आपका cured रहा हो के गोगल किथे दिए धी यह तो प्रॉगल आप МУЗЫКА करकी लाइड है आप जो तर ही नहीं आप इंटरनेट पर कुछ भी कर रहे हों कहीं पर भी कुछ भी सर्च कर रहे हों या फिर ओनलाइन यूटूब पर या फिर कहीं पर भी कुछ भी देख रहे हो उसका पूरा का पूरा रिकोर्ड गूगल के पास होता है Google को पता होता है कि आप क्या-क्या देख रहे हैं क्या-क्या कर रहे हैं इंटरनेट पर क्यूंकि Android phone हम यूज़ करते हैं तो Android जो product है वो Google का ही है यानि कि हम जो phone यूज़ कर रहे हैं Android वो Google का ही है तो ऐसे में Google सब कुछ जानता है कि आपने Google Drive में क्या-क्या सेव करके रखा है, चाहे है आपने कुछ भी रखा हो, तो अगर आप ये सोचते हैं कि गुगल देख सकता है, तो भाई, गुगल के पास इतना टाइम नहीं कि गुगल देखेगा, तो गुगल देखेगा, मतलब क्या है, कि गुगल का मालिक, तो इ टाइम नहीं लेकिन गूगल पर जो काम करने वाले करमचारी जो भी वरकर है तो अगर आपको यह लगता है कि वहां के जो करमचारी है वह कहीं में यूज ना कर दे और फिर वो देख लें तो ऐसा वह भी नहीं कर सकते हैं कि यह चोटी मोटी चीज नहीं है कि किसी भी उजर् गूवर्मेंट को जरूरत पड़ती है डेटा की तो गूगल आपकी डेटा गूवर्मेंट को दे सकती है तो यहां से सीधा साफ है कि गूगल ड्राइव एक स्क्रेविस है गूगल का प्रोडेक्ट है तो फिर बिलकुल आंख बंद करके इस पर भरोसा कर सकते हैं लेकिन अ और के लेपटोप में लोग इन कर रहे हैं तो फिर याद रहिए जो भी हिस्टरी होती वो लेपटोप में कूकी में आ जाती वो चाहें उसके जरीए से आपका बैक अप लिकाल सकता है और फिर कई सारी चीज़े ऐसी भी होती है अगर किसी को मिस्यूज करना है आपके अग सारी चीज़े तो आपको इन चीज़ों का खास दोर पर धियान रखना है किसी और के मुबाइल में या फिर किसी और के लैपटोप में आपको अपना इमेल अकाउंट लोग इन करना जाए और दूसरी चीज़ आप अपने फोन में जब अपना अकाउंट लोग इन करते हैं Google Drive open करते हैं अपना पूरा Google Dashboard खोलके बैड़ आते हैं तो ऐसे में आपकी data secure नहीं है Google Drive secure नहीं है आपका email secure नहीं है वो इसलिए मैं अपनी बताऊं मुझे UC Browser पर 1% भी भरोसा नहीं है तोर बराउजर पर तो किसी को भी भरोसा इतिंग नहीं होगा लेकिन मुझे UC Browser पर भी भरोसा नहीं है अगर आपको अपना personal account login करना है Google Drive email या कुछ भी तो आप Chrome Browser का इस्तेमाल करिए Chrome Browser एक Google का product है जो कि fully secure है और एकदम secure है आप Chrome Browser से open करिए ऐसे में आपकी data भी safe रहेगी और browser तो आपका safe है ही तीसरी चीज आपको क्या ध्यान रखनी है किसी भी अवैद लिंक पर क्लिक ना करें देखिए हमारी data loss होने का hack होने का सबसे बड़ा reason यह भी होता है अवैद लिंक पर क्लिक करना अवैद लिंक कैसे जैसे कि आप UC Browser से कभी भी क्लिक करते हैं Chrome Browser से ओपन करें जैसे कि बहुत सारे ऐसे लिंक होते हैं जो रिडिरेक्टली आपको कही पर भी पहुचा देते हैं तो ऐसी WhatsApp पर भी लिंक आते हैं बहुत सारे लिंक आते हैं अगर आप उन पर क्लिक करते हैं वहाँ पर अगर आपको दिख जाता है Google Drive या फिर Amazon या फिर फिलिप कार्ड ओफर दिख जाते हैं वहाँ पर आपको email मांगा जाता है एमेल डालिए और अगर वहाँ पर email डाल जाल जाते हैं तो फिर आप यहाँ पर भी खत्रे में पढ़ सकते हैं यह जरूरी ही नहीं है कि Google Drive दिखने वाला पेज Google Drive ही हो या फिर Amazon दिखने वाला पेज Amazon ही हो या फिर फिलिप कार्ड जैसा पेज फिलिप कार्ड ही हो क्योंकि ऐसे पेज बहुत ही आसानी से बनाए जा सकते हैं और अगर आप उसमें अपना परसनल अकाउंट लोग इन करते हैं तो आपका email और password हैक हो सकता है email पासवड अगर हैक हो गया तो आपका Google Drive और Google Photos आपके जितने भी अकाउंट है वो हैक हो सकते हैं तो उमीद करता हूँ आपको वीडियो पसंद आई होगी अगर वीडियो अच्छे लेगी तो लाइक करना बिलकुल ना भोले और वीडियो को जादा से जादा शेयर करिए ताकि और लोगों को भी पता चल सके तो फिलहाल इस वीडियो में इतना ही मिलते हैं आपनी अगली वीडियो में तब तक के लिए टेक केर